पिछले चौबीस घंटों में झारखंड में कुछ कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश देखी गई, साथ में एक आध स्थानों पर भारी बारिश भी देखी गई। जो सबसे अधिक बारिश थी वो चौहत्तर दशमलव सात मिलीमीटर गम्हरिया सरायकेला खरसावां में रिकॉर्ड किया गया। सबसे अधिक अधिकतम तापमान पैंतीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस गोड्डा में रिकॉर्ड किया गया। आ, बात करते हैं सिनॉप्टिक फीचर की, तो जो मानसून ट्रफ है वो अभी झारखंड के दक्षिण से गुजर रहा है और जिसका जो असर है वो झारखंड पे उसकी वजह से थोड़ा वर्षा में कमी आई है। और साथ साथ में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो कि उत्तरी आंध्र प्रदेश और दक्षिणी उड़ीसा के पास में है और वो सात दशमलव छः kilometre above mean sea level पर एक्सटेंड कर रहा है और उसका टिल्ट है साउथवर्ड्स। इसके चौबीस घंटे में कल तक में लो प्रेशर बनने की संभावना है। उत्तर मध्य उत्तर पश्चिम आपका बंगाल की खाड़ी और उससे सटे हुए पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी, इस एरिया में इसका लो प्रेशर बनने की संभावना है। क्योंकि ये जो दोनों सिस्टम है ये थोड़ा सा झारखंड से दूर है और उड़ीसा में इसका ज़्यादा प्रभाव है, तो इसकी वजह से झारखंड में बहुत ज़्यादा इसका प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से झारखंड में थोड़ी वर्षापात में अभी आने वाले दिनों में कमी देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं कि मौसम पूर्वानुमान की, तो अभी आज में उन्नीस तारीख में कुछ कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश देखने को मिल सकती है। बीस इक्कीस में थोड़ी सी बारिश में कमी आएगी और कुछ एक स्थानों पर आपको हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश देखने को मिलेगी और बाईस से लेकर पच्चीस तक में कुछ कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश देखने को मिलेगी। अब पहले उम्मीद की जा रही थी कि ये सिस्टम का जो पोजीशन है वो झारखंड के लिए थोड़ा सकारात्मक होगा, बट अभी क्या है हिसाब से लग रहा है कि इसका जो पोजीशन है थोड़ा सा दक्षिण है झारखंड के हिसाब से, तो झारखंड में इसका प्रभाव जितना अपेक्षित था उससे कम होगा, जिसकी वजह से थोड़ा सा वर्षापात झारखंड को जो सिस्टम की वजह से कम मिलने की संभावना जताई जा रही है। अभी तक का जो मानसून का जो वर्षापात है उसके स्टेटस के बारे में बात करें तो अभी तक में जो ऑब्जर्व रेनफॉल है, जो एक्चुअल रेनफॉल है, वो दो सौ चौदह दशमलव आठ मिलीमीटर है, जबकि इस अवधि का जो सामान्य वर्षापात है वो तीन सौ अस्सी दशमलव छह मिलीमीटर है और जो विचलन है, डिपार्चर है, वो माइनस चौवालीस परसेंट है। और अगर बात की जाए तो तीन जिले हैं जहां पे सामान्य वर्षापात है और सत्रह जिले हैं जहां सामान्य से कम वर्षापात है, चार जिले हैं जहां सामान्य से काफी कम वर्षापात है। और अभी जैसे दोनों सिस्टम की जो स्थिति है झारखंड के लिए उतनी अनुकूल नहीं है, तो थोड़ा उम्मीद यही है कि थोड़ा सा वर्षापात में कमी आएगी। और ये थोड़ी सी गंभीर विषय हो गई है, बट हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि बाद में कोई सिस्टम बने जिससे थोड़ा सा जो मानसून है झारखंड के लिए भी सक्रिय हो और जो वर्षापात में थोड़ी सी बढ़ोतरी हो जिससे किसानों को राहत हो। बट अभी के हिसाब से थोड़ी वर्षापात में कमी की ही संभावना जताई जा रही है और किसान भाई लोग इसके हिसाब से अपनी तैयारी कर सकते हैं। धन्यवाद।